हैं। तो क्या ये माने कि जैसे यूक्रेन को अमेरिका ने सपोर्ट दिया, इसराइल को भी अमेरिका सपोर्ट जल्द दे सकता है, क्योंकि इसराइल हमास जंग पहले से चल रही थी और इसराइल के सामने एक और चुनौती ईरान आ गया सामने।
देखिए बिल्कुल अंजलि, देखिए ऐसा नहीं है कि ये अमेरिका करने वाला, अमेरिका ये कर चुका है।
जी जी
रीइंफोर्समेंट्स लगातार इसराइल के पास पहुंच चुके हैं, चाहे वो आप कह सकते हैं कि यू एस का जो एयरक्राफ्ट कैरियर है या फिर दो डिस्ट्रॉयर्स हैं, यहां तक कि डिफेंस सिस्टम जो है, इंटेलिजेंस जो है, आपको याद होगा सेंट्रल कमांड के जो चीफ थे वो लगातार इसराइल में थे। तो ऐसा लग रहा है और लगातार कि अमेरिका ना सिर्फ सपोर्ट कर रहा है बल्कि उसने अपनी रीइंफोर्समेंट पार्टी जो है वो लगातार इसराइल की मदद के लिए पहुंचा दी है। दूसरी बात जो दोबारा से टेलीफोन पर हुई है, जो अमेरिका के डिफेंस मिनिस्टर की काउंटर पार्ट से हुई है इसराइल के, उसमें दो महत्वपूर्ण कारण है। पहला ये जो फ्रेश अटैक हो रहे हैं लगातार ईरान की तरफ से, उनका मेजर लेना, उनको दरअसल उसका असेसमेंट करना कि आखिरकार कितनी ग्रेविटी है। और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि अभी अभी थोड़ी देर पहले एक बार फिर से इसराइल के अंदर वॉर कैबिनेट की मीटिंग खत्म हुई है, तो अमेरिका यह जानना चाहता है कि आखिरकार इसराइल ने क्या डिसाइड किया, कौन से प्लान पर वो लगातार काम कर रहे हैं ताकि अमेरिका भी उसमें मदद कर सके। तो ये दो बड़े पहलू हैं जिसको लेकर अभी तक अमेरिका लगातार हेल्प कर रहा है और एक दूसरे के कॉन्फिडेंस बिल्डिंग को भी आपने बनाए रखना चाहता है, क्योंकि सीरिया में जो हुआ उससे अमेरिका जरूर स्तब्ध था, खासतौर पर इसराइल के अटैक के बाद।
जी
तो ये जरूर देखना चाहता है अमेरिका की सारी चीजें उसी तरीके से प्लेस हो और सिक्योरिटी काउंसिल में जब ये मैटर जाए तो दोनों एक ही प्लेटफॉर्म पे एक ही जगह पे खड़े नजर आए।
बिल्कुल। और बड़ी बात यह कि इस हमले के बाद बाइडेन और नेतन्याहू के बीच बातचीत भी हुई है, हालात की जानकारी ली गई अमेरिकी प्रेसिडेंट की ओर से। नेतन्याहू ने किया अमेरिकी राष्ट्रपति से बात और कहा जा रहा है कि नेतन्याहू बाइडेन की पच्चीस मिनट, जी हां पच्चीस मिनट तक ये बातचीत हुई है। इससे
अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सिर्फ एक ईरान के हमले से आधे से ज़्यादा इसराइल में तबाही मच चुकी है। दोस्तों इतने मिसाइल बरसे हैं बैलिस्टिक और Cruise Missile के, ईरान के इस हमले से इसराइल आधा बौखला गया है। इसराइल अमेरिका से मदद मांग रहा है, इसराइल यूरोपियन यूनियन से मदद मांग रहा है। अमेरिका तो कह रहा है कि वो यूक्रेन में बिजी है, वो इतनी ज़्यादा मदद नहीं कर पाएगा, जबकि हथियार थोड़े बहुत दे देगा। लेकिन दोस्तों आप खुद सोचिए कि सिर्फ और सिर्फ एक इस्लामी मुल्क ने, ईरान ने जाकर इसराइल में तबाही मचा दी है। अगर इसके साथ दूसरा जुड़ जाए, इसी के साथ तीसरा जुड़ जाए, तो फिर दोस्तों दुनिया की कोई भी ताकत इन मुस्लिम ममालिक के सामने खड़ी नहीं हो पाएगी। सत्तर के करीब मुस्लिम ममालिक हैं, उनमें से एक ने ईरान ने हमला किया है। Pakistan अगर जुड़ जाए ईरान के साथ तो देखिए कि Pakistan की मिलिट्री और फिर मिसाइल टेक्नोलॉजी ईरान से बहुत ही ज़्यादा आगे है। मिसाइल टेक्नोलॉजी को छोड़िए, Pakistan के पास तो टैक्टिकल वेपन्स भी हैं जो Pakistan ईरान को या फिर खुद ही फायर कर सकता है इसराइल पर। लेकिन दोस्तों इसके लिए गैरत चाहिए और गैरत तो हमारे हुक्मरानों में कभी थी ही नहीं और ना ही आगे हमें होने का इम्कान दिख रहा है। जबकि ईरान ने तो कम से कम गैरत दिखाई है, उसने अपने एम्बेसी पर हमले का बदला तो लिया है, लेकिन साथ में दोस्तों उसने इसराइल में तबाही मचा दी है। अगर वो अपना बदला लेता तो एक आध मिसाइल फायर करता, लेकिन दोस्तों दो सौ मिसाइल और ड्रोन से जो अटैक किया है वो बहुत ही बड़ा है और इस अटैक से पूरा इसराइल बौखला गया है। दोस्तों आपका क्या कहना है, क्या आप इस हमले से खुश हैं? अगर अगर इससे खुश है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को Subscribe करके साथ में घंटी पर भी लाजमी क्लिक कीजिएगा।
हमने आपको खबर दी थी कि अमेरिका के रक्षा मंत्री ने बात की ईरान के रक्षा मंत्री, इसराइल के रक्षा मंत्री से, और अब एक और बड़ी खबर है कि इस हमले के बीच नेतन्याहू और जो बाइडेन के बीच पच्चीस मिनट तक बातचीत हुई है और इस पच्चीस मिनट की बातचीत में ताजा हालात की जानकारी बाइडेन को दी गई है नेतन्याहू की ओर से।
कि इस वक्त एग्रेसिव नहीं होना है, लेकिन नेतन्याहू ने किया। और इसीलिए इस तस्वीर को गौर से देख लीजिए, ये वो दोनों तस्वीरें हैं।
एक में इजराइल के रक्षा मंत्री, एक में इजराइल के प्रधानमंत्री, दोनों।
मनीष, आप जो कह रहे हैं वो तो बहुत चौंकाने वाला है। अगर ऐसा है तो क्या अमेरिका साथ छोड़ देगा इसराइल का?
नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, अमेरिका किसी भी हालत में इजराइल का साथ नहीं छोड़ेगा, लेकिन सवाल यह है कि अमेरिका को पता है कि इसकी कीमत अमेरिका को खुद चुकानी पड़ रही है। देखिए, यूक्रेन और इजराइल में यही अंतर है। यूक्रेन को अमेरिका ने हथियार दिए, लेकिन इजराइल के मामले में अमेरिका ग्राउंड पर मौजूद है, अमेरिका समंदर में मौजूद है, अमेरिका हवा में मौजूद है। और इस वक्त जब ईरान से मिसाइल और ड्रोन आ रहे हैं तो केवल इजराइल का आयरन डोम या इजरायली फाइटर जेट नहीं, बल्कि अमेरिका के जहाज युद्धपोत पर तैनात जो जहाज है, जो एयर डिफेंस सिस्टम है, वो सब उन मिसाइलों को खत्म कर रहा है। तो वो इसलिए क्योंकि इस जंग में ईरान के खिलाफ अमेरिका और इजराइल साथ साथ लड़ रहे हैं।
ठीक है, और देखिए एक श्रीवास्तव भी हमारे साथ है। एक श्रीवास्तव हम लगातार तस्वीरें दिखा रहे, देखिए बेंजामिन नेतन्याहू और इजराइल के रक्षा मंत्री की तस्वीरें और तनाव साफ तौर पर नजर आ रहा है। लेकिन क्या आपको लग रहा है जो कि कहा गया था कि भाई गाजा में आप संयम बरतो, वहां पर थोड़ा सा आप, आप कंट्रोल रखो अपनी कार्रवाई में, वो हमने नहीं देखा। उन तमाम बातों को बेंजामिन नेतन्याहू ने दरकिनार किया। क्या यह हिदायत भी बेंजामिन नेतन्याहू दरकिनार कर सकते हैं ईरान के खिलाफ?
अब मुझे नहीं लगता। देखो सच्चाई है, जब बात आती है इजराइल वर्सेस हमास तो फिर इजराइल मनमानी कर सकता है, क्योंकि हमास के पास इतना रेजिस्टेंस पावर नहीं है। मगर जब ईरान की बात आती है तो ये समझना पड़ेगा इजराइल को भी कि हथियार की जो है सबसे ज्यादा अमेरिका देता है, और जो जो बाइडेन है उन्होंने ये भी बोला कि हम आपकी तरह एज ए आयरन फ्रेंड खड़े हुए हैं, मगर कुछ हिदायतें फॉलो करनी पड़ेगी। ऐसा नहीं हो सकता नेतन्याहू पूरे वर्ल्ड को थर्ड वर्ल्ड वार की तरफ आपको अभी झोंक दें, क्योंकि जिस प्रकार से नेतन्याहू चल रहे हैं, अपनी मनमानी कर रहे हैं, तो ये शॉर्ट शॉर्ट रेसिपी है थर्ड वर्ल्ड वार की।
जी
अगर ये आप जाएंगे इजराइल और पलटवार करेगा ईरान पे और बहुत ज्यादा है जो बातें नहीं मानेगा अमेरिका की, तो फिर अमेरिका को भी तो प्रॉब्लम है, क्योंकि अमेरिका नहीं चाहता कि ऐसा हो कि ये इतना फैल जाए कि इसको संभालना मुश्किल हो। रूस यूक्रेन लगा है, ऊपर से मिडिल ईस्ट में बहुत अच्छा पॉइंट बताया कि कहीं ना कहीं अमेरिका जो एक प्रकार से मिडिल ईस्ट के अंदर डेटरेंस का रूप करता था, आज उसका सारा का सारा जो गेम प्लान
जी बिल्कुल सर, जो आप कह रहे हैं और जो मनीष कह रहे थे, अगर इसमें सच्चाई है तो फिर नेतन्याहू को जो बाइडेन की हर बात माननी ही पड़ेगी इस सिचुएशन से बाहर निकलने के लिए।
काफी हद तक काफी हद तक।
इस बीच एक और बड़ी खबर है, ईरान से बदले का प्लान तैयार है। इजरायली मायने क्या है इसके, जल्दी से आपको बता दें। और ईरान के खिलाफ इसराइल का बारूदी प्लान, जिसके बारे में आपको बता दें, वॉर कैबिनेट में ईरान से बदले का ऐलान किया गया है। पीएम नेतन्याहू ने बदले की रणनीति बनाई है और यह भी याद रखिएगा कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने बात भी की है पच्चीस मिनट नेतन्याहू से। वॉर कैबिनेट में ईरान पर हमले को मुहर लगा दी गई है, क्योंकि अब दूसरा कोई विकल्प इसराइल के पास नहीं है, जिस तरीके से ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं। तो देखिए, ईरान के खिलाफ इसराइल का बारूदी प्लान तैयार है। वॉर कैबिनेट में ईरान से बदले का ऐलान कर दिया गया इसराइल की ओर से और मुहर लगा दी गई है, यानी कि अब जंग ऑफिशियली छिड़ गई है ईरान और इसराइल के बीच। वॉर कैबिनेट ने मुहर लगा दी है इस वॉर पर।
तो देखिए ईरान से बदले का प्लान क्या सामने आ रहा है, कुछ बड़ी तस्वीरें भी निकल कर आ रही हैं, वो तस्वीरें भी हम आपको दिखाते हैं। आखिर इजरायली मायने क्या है, वॉर कैबिनेट में जो मुहर लगी उसको आप जरा देखिए। एक तरफ सुमित और मनीष आपकी तरफ अगर मैं देख पा रहा हूं वहां पर लगातार हमलों की तस्वीरें, लेकिन ये वॉर कैबिनेट में जो मुहर लगी है, ईरान को जवाब देने का आदेश दे दिया गया है वॉर कैबिनेट की इस बैठक में। और साथ ही क्या रहा है, इजरायली डिफेंस फोर्स को हमले का अधिकार मिल गया है, यानी I D F जैसे चाहे जवाब दे सकते हैं। अब इसके मायने क्या है, ईरान के खिलाफ ऑपरेशन शुरू होगा। ट्रू प्रॉमिस का जवाब अब कैसे इजराइल देगा वो देखना होगा। हमले के लिए इजाजत की अब कोई जरूरत नहीं, यानी कि पूरी तरह से यह कह दिया गया कि जैसा चाहे आप हमला कर सकते हैं, रिटेलिएट कर सकते हैं, हमले के लिए इजाजत की जरूरत नहीं। यह लाइन देखना समझना जरूरी है। वॉर कैबिनेट में कौन कौन था? प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू खुद इस कैबिनेट की अध्यक्षता कर रहे थे। इसके अलावा इजराइल के रक्षा मंत्री योव गैलेंट इसमें मौजूद थे, जिनसे ब्रीफिंग ली गई।
टीवी नाइन भारतवर्ष लगातार बड़ी खबर बता रहा है इस युद्ध के बीच। एक्सक्लूसिव खबर एक और आ रही है, यू एन को संदेश में ईरान ने दी है धमकी, इजराइल ने कुछ किया तो अंजाम बुरा होगा, ये कहा गया है। तो देखिए यूनाइटेड नेशन की ओर से भी एक अपडेट मिल रही है, एक संदेश मिला है यू एन को ईरान की तरफ से, जिसमें कहा गया है कि अगर इजराइल ने कुछ किया तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। सीधे तौर पर अब ईरान चुप बैठने वाला नहीं है, क्योंकि एक के बाद एक कई मिसाइलें दागी गई है, ताबड़तोड़ हमले इजराइल पर जारी है।
और एक और बड़ी खबर, हमले के बाद ईरान की इजराइल को बहुत बड़ी धमकी सामने आई है। कहा गया है इजराइल ने हमला किया तो उसको भुगतना पड़ेगा, यह ईरान ने धमकाया है। I R G C यानी ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स कमांडर ने धमकी दी है इजराइल को। ईरान ने कहा है महायुद्ध के लिए तैयार, ये लाइन समझना। धमकी जो दी गई इसमें साफ कहा गया है कि ईरान की तरफ से कि महायुद्ध के लिए तैयार रहिए। यह अपने आप में बहुत बड़ी बात, बहुत बड़ा बयान ईरान की तरफ से दिया गया है। पीके श्रीवास्तव सर, यह बहुत बड़ी लाइन कह दी गई है, बहुत बड़ी धमकी ईरान की तरफ से कि आप महायुद्ध के लिए तैयार रहिए। कैसे समझा जाए, क्या मायने निकाले जाए इसके?
आ, करना, अगर हम सारे बिंदुओं को जोड़ते हैं अभी तक जो हमारा डिस्कशन पैनल पे हुआ है, तो आप एक चीज समझ के रखिए कि अगर इसराइल के रिस्पॉन्स की बात हो रही है तो रिस्पॉन्स या तो नेवल फोर्सेस से होगा या स्पेस फोर्सेस से होगा या एयर फोर्सेस से होगा। और एयरफोर्स का जो रिस्पॉन्स होगा वो बहुत इस इसराइल के पास जो पावर है कंबाइंड विद यू एस, जो वहां से इंटेलिजेंस इंफॉर्मेशन मिलेगी, टारगेटिंग इंफॉर्मेशन मिलेगी।
जी
ब्रिटेन भी आ चुका है ये कहते हुए, और जैसा कि अभी आ, सुमित ने बताया था कि एक तरीके से यू एस इन्वॉल्व है, जितने अटैक हुआ था उनकी मिसाइल्स को गिराने में यू एस की आ, जो नेवल बैटरीज है वो काम में आई थी। तो यहाँ अगर देखिए जो रिस्पॉन्स होगा वो बहुत प्रिसाइज रिस्पॉन्स होगा और जितने भी मिलिट्री टारगेट्स हैं उन सारों को वो ध्वस्त करेंगे एक बार में, जिसको हम ब्लिट्ज़क्रीग बोलते हैं, उस तरीके का रिस्पॉन्स होगा।
जी
I am not expecting a response which will be moderate at low level, क्योंकि अगर ईरान को रिस्पॉन्स देना है तो उसकी मिलिट्री जो उसकी शक्ति है उसको एक बार में छीन करना होगा, तो जिसे हम सैचुरेशन अटैक बोलते हैं, जिसमें इंटेलिजेंस।
हम्म ठीक है ठीक है सर, लौटेंगे आपके पास, बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप दे रहे हैं। और इस बीच एक और अपडेट आ गई है, इजरायली वॉर कैबिनेट से एक बहुत बड़ी खबर मिल रही है, ईरान न्यूक्लियर साइट पर हमले का प्लान तैयार किया गया है, चौबीस घंटे में इजरायल प्लान को अंजाम देगा। बहुत बड़ी खबर है ये सुमित, इजरायली वॉर कैबिनेट ने अपना प्लान तैयार कर लिया है और सीधा अब हमला होगा ईरान की न्यूक्लियर साइट पर।
लगातार बात हुई है एक दिन के अंदर, खासतौर पे हमारे की डिफेंस मिनिस्टर की इजराइल से, वो दरअसल यही जानने के लिए हुई थी। मेन मोटिव यही था कि वॉर कैबिनेट में क्या कुछ डिस्कस हुआ है, किस प्लान पे इजराइल काम कर रहा है। और ये कहा जा रहा है कि इजराइल ने यह तय कर लिया है कि अगले चौबीस घंटे के अंदर वो ईरान के मिलिट्री इंस्टॉलेशंस पर, न्यूक्लियर साइट्स पर बड़े अटैक करेगा अगर ईरान नहीं रुका, क्योंकि दूसरे बड़े अटैक को ईरान की तरफ से अंजाम देने की बात कही जा रही है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि लगातार इसको लेकर वॉर रूम्स के अंदर डिस्कशन चल रहा है। वॉर रूम्स लगातार ये डिसाइड कर रहे हैं कि हम भी उसी तरीके से मल्टीपल अटैक्स करेंगे ईरान की सरजमी पर, जिस तरीके से ईरान ने हमारी जमीन पर किया।
जी।
तो ये आप मानिए कि पॉसिबिलिटी अब दिखती जा रही है कि अब ये वॉर और ज्यादा बढ़ेगी और लगातार इजराइल बड़े अटैक को अंजाम दे रहा है। और यही वजह है कि इजराइल लगातार कॉन्फिडेंस में लेना चाहता है अमेरिका को दोबारा से कि देखिए आपके साथ रहकर ही हम इन हम इन, इन वॉर प्लान्स को एग्जीक्यूट करेंगे। तो ये एक बड़ी तस्वीर निकलकर सामने आ रही है।
बिल्कुल मनीष, एक और बड़ी बात है, मुझे याद है जब आ, रूस और जो आ, यूक्रेन के युद्ध की बात करें, लगातार इस बात को लेकर आशंका थी कि जो परमाणु ऊर्जा संयंत्र है यूक्रेन के अंदर, उन पर हमला हो सकता है रूस की तरफ से। ऐसा हुआ नहीं क्योंकि बड़ा परमाणु खतरा इसके बाद पैदा होता है। अब ये जो खबर आ रही कि इजराइल ईरान के परमाणु संयंत्रों पर हमला कर सकता है, क्या आपको मुमकिन लग रही है?
देखिए, ईरान और इजराइल के इस जंग का सबसे बड़ा कनेक्शन है न्यूक्लियर प्लांट।
हाँ।
ईरान ने जब हमला किया तो नेगेव डेजर्ट में एक डिमोना न्यूक्लियर प्लांट है इजराइल का। इजराइल कभी आधिकारिक तौर पर नहीं मानता है, हम उसको जिसे आप एयरबेस कहते हैं उसी के पास न्यूक्लियर प्लांट है इजराइल का। और इजरायली सेना ने आधिकारिक तौर पर माना है कि उस न्यूक्लियर प्लांट को मामूली नुकसान पहुंचा है ईरान के हमले में। तो अब ईरान के जो न्यूक्लियर प्लांट है उस पर इजराइल टारगेट कर रहा करने वाला है। और वो न्यूक्लियर प्लांट कहां है? दूर सॉल्ट डेजर्ट में ईरान के।